ये वीडियो मेरी World War II की सीरीज का एपिसोड नंबर 36 है। लास्ट एपिसोड में बैटल ऑफ कोरल सी के बारे में बात की हमने और उसमें देखा कि कैसे Japan ये चाहता था 1942 में शुरुआत में कि America ऑस्ट्रेलिया के साथ जो भी सप्लाई लाइंस हैं, कम्युनिकेशन लाइंस हैं, वो कट हो जाएं। इसी वजह से Japan ने अटैक किया था न्यू गिना के ऊपर पोर्ट मोर्सबी के टाउन को कैप्चर करने के लिए, बट वहां पे बैटल ऑफ कोरल सी हुआ और अमेरिकन शिप्स लड़ी जापानीज शिप्स के साथ। और देखा जाए तो दोनों दोनों साइड्स ने, Japan ने भी America ने भी कहा था कि बैटल ऑफ कोरल सी में उनकी जीत हुई है, बट अल्टीमेटली यहाँ पे Japan ने अपना एक कैरियर गंवाया और America ने भी एक कैरियर गंवाया यूएसएस लेक्सिंगटन, और दूसरा कैरियर जो उनका था यूएसएस यॉर्क टाउन, बहुत बहुत बुरी तरह डैमेज हो गया था। तो जो भी है अल्टीमेटली न्यू गिना पे जो अटैक करने का प्लान था Japan का, वो बैटल ऑफ कोरल सी के बाद उन्होंने अबैंडन कर दिया। उन्होंने सोचा कि अब यहाँ पे हमला नहीं करेंगे। तो इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद हुआ battle of midway, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर का Pacific कैंपेन का सबसे बड़ा नेवल एंगेजमेंट था। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं। कहानी शुरू होती है 7 दिसंबर 1941 से। ये वो डेट है जब Japan ने Pearl Harbor पे America पे हमला किया था। देखा जाए तो Japan का ये प्लान नहीं था कि अमेरिकन मेनलैंड को इन्वेड किया जाए। उन्होंने Pearl Harbor पे इसलिए हमला किया था क्योंकि Japan ये चाहते थे कि जब वो साउथ Pacific के रीजन में जितनी भी कॉलोनीज हैं ब्रिटेन की, America की, फिर नेदरलैंड्स की, डच ईस्ट इंडीज, ये सारे एरियाज को जब वो अटैक करने जाएं तो America बीच में ना आए, इसीलिए Pearl Harbor पर जो फ्लीट थी America की उसको अटैक करने का प्लान किया Japan ने, और वो अटैक सक्सेसफुल भी हुआ। और उसके बाद फिर Japan ने अपना जो पूरा लॉन्च कर दिया कैंपेन, उसमें उन्होंने British Malaya, Singapore, Hong Kong, Philippines जो America के अंडर था, और डच ईस्ट इंडीज जिसको आज हम इंडोनेशिया कहते हैं, उन सारे एरियाज को उन्होंने जल्दी जल्दी करके कैप्चर कर लिया। इसके बाद स्टार्ट होना था इस पूरे प्लान का नेक्स्ट स्टेप। अब Japan के जो मेन Navy के जो कमांडर थे उनका नाम था एडमिरल इसोरोकु यामामोतो। वो हमेशा से मानते थे कि पूरे Pacific के रीजन में सबसे बड़ा जो थ्रेट होगा उनको वो ऑब्वियसली America होगा, और America की भी जो कैरियर फ्लीट थी यानी एयरक्राफ्ट कैरियर का जो ग्रुप्स था उनका, वो सबसे बड़ा उनके लिए थ्रेट होगा। इसीलिए यामामोतो चाहते थे कि किसी भी तरह से ये जो कैरियर फ्लीट है इसको उनको आउट ऑफ कमीशन करना है, इसको उनको डिस्ट्रॉय करना है। उन्होंने वही कोशिश की थी Pearl Harbor में भी कि वहां पे उनके कैरियर्स होंगे, बट इत्तेफाक ये हुआ था जब उन्होंने Japan ने जब Pearl Harbor पर अटैक किया था तो उस दिन तीनों जो भी कैरियर्स थे America के वो तीनों उस दिन Pearl Harbor पे नहीं थे, इसीलिए यामामोतो Pearl Harbor के अटैक से पर्सनली खुश नहीं हुए थे। तो यामामोतो को कंफर्म था कि ये कैरियर्स बहुत नुकसान करेंगे Japan को, और ये जो यामामोतो का डर था अमेरिकन कैरियर्स को लेके, ये और बढ़ गया जब 1942 के अप्रैल के महीने में एक अमेरिकन कैरियर से कुछ 16 मीडियम अमेरिकन बॉम्बर्स ने टेक ऑफ किया और वो जाके टोक्यो को बॉम्ब करके आए, यानी Japan की राजधानी को। अब अगर मिलिट्री के टर्म्स में देखें, स्ट्रैटेजी के टर्म्स में देखें, तो कोई खास नुकसान नहीं हुआ Japan को इस, आ, इस छोटी सी Doolittle raid के बाद। बट इस रेड से दो बातें बहुत बड़ी सामने आई। पहली चीज है कि Japan को लग रहा था कि अमेरिकन डर गए हैं, वो लड़ाई से अवॉइड करना चाहेंगे, बट जब अमेरिकन ने अटैक किया तो उनको लग गया कि हाँ भाई इन लोग लड़ाई करेंगे हमसे। दूसरी जो चीज जो एक्चुअली ज्यादा सीरियस थी वो ये थी कि हालांकि Pacific में दबदबा बना के रखा है Japan ने, फिर भी अभी भी उनका जो अपना घर है, जापानीज होम आइलैंड्स जो हैं, वो अभी भी वल्नरेबल हैं अटैक के लिए। कोई भी शिप जाके अगर वहां पे अटैक कर सकती है, इसका मतलब अभी हमारा जो पूरा जो डिफेंस है वो स्ट्रांग नहीं हुआ है। Doolittle raid दरअसल अमेरिकन की एक छोटी सी रेड थी जो उनको उन्होंने की थी Pearl Harbor के जवाब देने के लिए Japan के ऊपर। इसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में अच्छे से बताया है, उसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इसीलिए यामामोतो चाहते थे कि हमको अमेरिकन कैरियर ग्रुप्स को डिस्ट्रॉय करना है क्योंकि वो हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा बन सकते हैं। तो अब जापानीज लोगों के पास दो ऑप्शन थे। पहला ऑप्शन ये था कि जापानीज लोग वापस Pearl Harbor पर अटैक करें। इसका रीजन ये था कि अमेरिकन फ्लीट थी, जो Pacific फ्लीट थी, उसकी सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ अभी भी Pearl Harbor पे ही थी। तो अगर Pearl Harbor को अटैक किया तो कैरियर्स उनको बचाने के लिए आएंगे Pearl Harbor को, और इस वजह से हम कैरियर्स पे हमला कर सकते हैं। परंतु यामामोतो इस ऑप्शन से खुश नहीं थे क्योंकि वो जानते थे कि अब हमने Pearl Harbor पे एक बार अटैक कर दिया है तो वापस उस जगह पे अटैक करना बहुत ही सही डिसीजन नहीं होगा। तो दूसरे ऑप्शन पे आते हैं। दूसरा ऑप्शन ये था Japan के पास कि वो एक दूसरी जगह पे अटैक करें जो उनको लगता था कि अमेरिका के लिए इंपॉर्टेंट है, और वो जगह थी Midway आइलैंड्स। Midway आइलैंड्स इसलिए इंपॉर्टेंट थे अमेरिका के लिए क्योंकि Midway बिल्कुल Japan और अमेरिका के ऑलमोस्ट सेंटर पे है, इसलिए इसको Midway भी कहते हैं। और उसके अलावा क्योंकि ये एकदम सेंटर में है और ये अमेरिका के अंडर था, ये आइलैंड, ये उनकी टेरिटरी था, तो बहुत जो Midway आइलैंड थे वहां पे अमेरिका ने अपने रिफ्यूलिंग स्टेशंस बना के रखे थे ताकि जब भी जो भी शिप्स जा रही हैं Pacific के रीजन में अमेरिका की और जो भी सबमरीन जा रही हैं वो जाके Midway आइलैंड से रिफ्यूल करते थे, अपने प्रोविजंस लेते थे, राशन लेते थे। उसके अलावा दूसरा रीजन था जिसके लिए अमेरिकन के लिए जगह इंपॉर्टेंट थी, वो ये था कि Midway आइलैंड से कुछ बॉम्बर टेक ऑफ कर सकते थे और वो वेक आइलैंड्स पे हमला कर सकते थे। Now वेक आइलैंड्स अब Japan के अंडर था, तो Japan को लगातार परेशान करने के लिए, वेक आइलैंड को बॉम्ब करने के लिए भी ये जगह बहुत इंपॉर्टेंट थी। इस वजह से Japan को लगा कि हम अगर Midway आइलैंड पे हमला करेंगे तो अमेरिकन अपने कैरियर ग्रुप्स को लेके आएँगे, अपनी शिप्स को लेके आएँगे इसको बचाने के लिए और फिर हम उन शिप्स के ऊपर हमला कर देंगे। तो ये 1942 के स्टार्टिंग में ही बात होने लग गई थी कि Midway आइलैंड एक टारगेट बन चुका है। Midway आइलैंड पे जो जापानीज अटैक होने वाला था, इसमें यामामोतो ने डिसाइड किया था कि अपने सारे कैरियर्स का ज़ोर लगा देंगे। और उस समय उनका जो अटैक ग्रुप था Midway आइलैंड के लिए, उसमें चार कैरियर्स थे, चार जापानीज कैरियर्स। ये चार कैरियर्स थे अकागी, कागा, होरियू और सिरियू। इसके बाद जो सामने उनके अमेरिकन जो फ्लीट थी, उनके पास जापानीज लोगों को लग रहा था कि इनके पास दो कैरियर्स हैं, यूएसएस हॉर्नेट और यूएसएस इंटरप्राइज। क्योंकि बैटल ऑफ़ कोरल सी में Japan ने दो कैरियर्स को बहुत बुरी तरह डैमेज कर दिया था, एक तो था लेक्सिंगटन और एक था यॉर्क टाउन। तो लेक्सिंगटन तो भाई डूब गया था, बट यॉर्क टाउन इतनी बुरी तरह डैमेज हो गया था कि ये यामामोतो का और जापानीज Navy का ये मानना था बहुत बुरी तरह डैमेज हो चुका है कि ये इस लड़ाई में इस्तेमाल नहीं हो पाएगा Midway की डिफेंस के लिए। परंतु चेस्टर निमित्ज जो उस समय यूएस पैसिफिक फ्लीट के कमांडर थे, उन्होंने कहा कि कैसे भी करके यूएसएस यॉर्क टाउन को आपको रिपेयर करना है। हालाँकि ओरिजिनली कहा गया था कि यॉर्क टाउन में इतना डैमेज हुआ है कि इसको कुछ महीने लगेंगे रिपेयर करने के लिए, बट रिकॉर्ड टाइम में बहत्तर घंटों में तीन दिनों में यॉर्क टाउन को रिपेयर कर दिया गया और वो चल पड़ी फिर Midway के डिफेंस के लिए। यहाँ तक हुआ था कि जब वो शिप सेल भी करी थी तब भी उसके ऊपर रिपेयर का काम चल रहा था और ऑब्वियसली वो रिपेयर का काम इतना सॉलिड नहीं था, बट किसी भी तरह से चेस्टर निमित्ज का यह मानना था कि कुछ हफ्तों तक अगर ये शिप चल जाए और एयरक्राफ्ट को लॉन्च करवा दे तो इसका काम हो जाएगा। इसी वजह से इस शिप को लॉन्च किया गया और ये बात जापानीज लोगों को पता नहीं थी। एक और इंपॉर्टेंट बात जो जापानीज को पता नहीं थी वो ये थी कि ये जो सारा प्लान वो उन्होंने बनाया था यामामोतो का, ये सारा प्लान अमेरिकन्स जानते थे। अमेरिकन्स ने जितना भी रेडियो कम्युनिकेशन हो रहा था जापानीज लोगों के बीच में, उस सारे कम्युनिकेशन को इंटरसेप्ट किया हुआ था और उसको डीकोड किया हुआ था। जो वहां पे कोड ब्रेकिंग टीम थी, उनके जो कमांडर थे उनका नाम था जोसेफ रॉशेफर्ट। उनका यह मानना था कि जितने भी रेडियो सिग्नल्स वो इंटरसेप्ट कर रहे हैं जापानीज लोगों के, उसमें एक जो टारगेट है उसको ए एफ ए एफ बोल रहे हैं बार बार, ए एफ नाम की एक जगह है जो टारगेट होने वाली है। तो रॉशेफर्ट ये कह रहे थे कि उनको लग रहा था कि ये जो लोकेशन है ये Midway है, Midway है ए एफ। बट प्रॉब्लम ये थी कि रॉशेफर्ट बैठे थे भाई पैसिफिक की, पैसिफिक फ्लीट में थे वो, और जो अमेरिका का जो राजधानी है वॉशिंगटन, वहां के जो एक्सपर्ट्स थे वो इस बात पे मान नहीं रहे थे कि ये अटैक एक्चुअली Midway ही होने वाला है, ये ए एफ जो जगह है वो Midway है। तो उनको भरोसा दिलाने के लिए और वॉशिंगटन की सहमति लेने के लिए कि हाँ भाई हमको Midway पे ही जाना है डिफेंस करने के लिए, इन्होंने एक प्लान किया। अमेरिकन ने क्या किया, रॉशेफर्ट ने एक्चुअली एक नकली, एक फेक सिग्नल भेजा जो कि बिल्कुल अनइनक्रिप्टेड था, मतलब कोडेड नहीं था। रेडियो पे उन्होंने ये सिग्नल भेजा एक दूसरी पार्टी को, अमेरिकन को ही, कि भाई ये Midway आइलैंड्स पे जो पानी को फ़िल्टर करने की जो फैसिलिटी होती है, वो खराब हो गई है। इस वजह से फ्रेश वाटर जो हमारे पास है, पीने वाला पानी, उसकी कमी हो रही है। ये उन्होंने मैसेज ट्रांसमिट किया। क्योंकि वो ये बात जानते थे कि जैसे अमेरिकन जापानीज लोग के मैसेज इंटरसेप्ट कर रहे हैं, वैसे जापानीज लोग भी अमेरिकन के मैसेज इंटरसेप्ट करते हैं। तो कुछ दिन बाद पता चला रॉशफोर्ड को कि उनके पास एक जापानीज इंटरसेप्ट आया। मतलब ऐसा मैसेज जिसमें लिखा था कि जापानीज लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं। और उस मैसेज में ये लिखा था कि जापानीज लोगों ने आपस में ये रेडियो चैटर किया था कि जो उनका टारगेट है एएफ, वहाँ पे पानी की कमी हो रही है। इस प्रकार अमेरिकन को पता चल गया कि जो एएफ टारगेट जो बता रहे थे जापानीज लोग, वो एएफ एक्चुअली Midway ही है, क्योंकि Midway से ही अमेरिकन ने ये फेक मैसेज किया था कि भाई Midway पे पानी कमी हो रही है, और वही फिर जापानीज लोगों ने आपस में रेडियो में बात की। जब ये कंफर्म हो गया कि ये टारगेट Midway होने वाला है और कब ये अटैक होने वाला है, कितनी शिप्स आएँगी, ये पूरा जब पता चल गया अमेरिकन को, तो उन्होंने एक अपना एक काउंटर अटैक का प्लान बनाया। रॉशफोर्ट ने जापानीज कोड्स को क्रैक करके यहाँ तक बता दिया कि ये अटैक किस दिन स्टार्ट होगा और कितने बजे ये अटैक स्टार्ट होगा जापानीज लोगों का। इतना अच्छे से जापानीज प्लान के बारे में अमेरिकन को पता चल गया था। तो 4 जून 1942 को फाइनली जापानीज अटैक शुरू हुआ। जो चार जापानीज कैरियर थे, उन चारों ने अपने वॉर प्लेन्स लॉन्च किए और Midway आइलैंड पे उन्होंने बॉम्बिंग करना शुरू किया। जापानीज बॉम्बिंग के बाद Midway आइलैंड्स पे काफी डैमेज हुआ, बट फिर भी अभी भी उनकी जो एयरफील्ड्स थी जहां से एयरप्लेन टेक ऑफ करते हैं वो अभी भी बरकरार थी, सलामत थी। तो इस वजह से ये जो बॉम्बर्स थे, इनके जो लीडर थे, जब वो वापस आने लगे बॉम्बिंग करके अपनी अपने एयरक्राफ्ट कैरियर पे, तो उन्होंने इन्फॉर्म किया कमांडर को कि ये जो अटैक है वो सक्सेसफुल तो हुआ, बट हमको एक और वेव की जरूरत होगी Midway आइलैंड्स को पूरी तरह न्यूट्रलाइज करने के लिए। उसके बाद जापानीज प्लेन्स जो लौट रहे थे, उन्होंने ये भी देखा कि Midway आइलैंड के ईस्ट की तरफ एक अमेरिकन फ्लीट आ रही है, कुछ अमेरिकन जहाज वहां से आ रहे हैं। इस बात को देख के जापानीज हैरान हुए, क्योंकि उनको पता नहीं था कि यहाँ पे ऑलरेडी अमेरिकन Navy है, और अमेरिकन Navy को एक्चुअली वहां पे होना भी नहीं था, बट वो इसलिए वहां पे थे क्योंकि उन्होंने जापानीज कोड को क्रैक कर लिया था। इसके बाद अमेरिकन शिप से कुछ टॉर्पीडो बॉम्बर्स लॉन्च हुए इन चारों जापानीज शिप्स पर अटैक करने के लिए, बट वो अटैक सक्सेसफुल नहीं हुआ। जब वाइस एडमिरल नागुमो को, जो जापानीज फ्लीट को इस समय लीड कर रहे थे, उनको जब बताया गया कि उनको एक और एक वेव भेजनी पड़ेगी Midway आइलैंड्स पे को पूरी तरह डिस्ट्रॉय करने के लिए, तो उन्होंने अपने यहाँ पे जो उनके पास एयरक्राफ्ट थे शिप पे और बाकी जो कैरियर पे भी एयरक्राफ्ट थे, उनको ऑर्डर दिया कि तुम वापस लोड करना शुरू करो ऐसे बॉम्ब्स जो आप Midway पे ड्रॉप कर सकते हो। देखिए, लैंड बेस्ड बॉम्ब्स और शिप वाले बॉम्ब्स अलग अलग होते हैं। शिप को डिस्ट्रॉय करने के लिए आप टॉर्पीडो यूज करते हो और लैंड के लिए जो बॉम्ब होते हैं वो अलग होते हैं। तो नागुमो ने बोला कि जो प्लेन्स हैं उनमें फिट करो लैंड बेस्ड बॉम्ब्स, बट फिर उनको तुरंत बताया गया कि भाई जो उनको फ्लीट दिखी थी Midway के साइड पे, ईस्ट साइड पे, उसमें एक एयरक्राफ्ट कैरियर भी है। अब ये नागुमो के सामने बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, उनके सामने एक डायलेमा क्रिएट हो गया, क्योंकि अब वो क्या करें, क्या उनके पास जो प्लेन्स थे उनमें वो लैंड वाले बॉम्ब लगा के उनको लॉन्च करें Midway आइलैंड्स के लिए, या फिर जो ऐसी जो अमेरिकन फ्लीट है जिसमें एक एयरक्राफ्ट कैरियर भी है यूएसएस यॉर्कटाउन जो इतने नजदीक आ चुका है, क्या उनको अटैक करने के लिए इनके पास जो प्लेन्स हैं उनमें शिप वाले बॉम्ब्स फिट किए जाएं। तो ये एक कठिनाई उनके सामने खड़ी हो गई। तो इस सिचुएशन में नागुमो ने जो जापानीज वॉर डॉक्ट्रिन है, जो मतलब उनको सिखाया गया है, जो उनकी ट्रेनिंग थी, उसके हिसाब से उन्होंने डिसीजन लिया कि सबसे पहले उनका जो जो एयरक्राफ्ट कैरियर का जो डेक था उसको वो क्लियर करेंगे, ताकि जो फर्स्ट वेव जो गई थी Midway आइलैंड पे हमला करने के लिए, जब वो लौट रही हो तो उनको लैंड करने के लिए कोई जगह मिले। तो इसीलिए वो पहले सारे प्लेन्स को लैंड करने देंगे, उसके बाद जब लैंडिंग कंप्लीट हो जाएगी तो उसके बाद वो नए एयरक्राफ्ट लॉन्च करेंगे शिप्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए। और इसीलिए उन्होंने ऑर्डर किया कि जितने भी प्लेन्स उन्होंने रेडी कर लिए थे लैंड बेस्ड बॉम्ब्स के साथ, उन सबको उन्होंने ऑर्डर दिया कि वो बॉम्ब्स हटाओ और इसमें शिप वाले बॉम्ब्स फिट करो। ये बहुत ही बड़े रिस्क की बात थी, क्योंकि जब भी आप डेक के ऊपर बैठ के जितने भी प्लेन्स होते हैं, जब उनमें बॉम्ब्स फिट किए जा रहे होते हैं और इतने जल्दी जल्दी, नॉर्मली बॉम्ब्स रखे जाते हैं शिप के अंडर नीचे की तरफ, बट डेक पे आप जब इतने सब कुछ जल्दी जल्दी कर रहे होते हो तो आपकी शिप बहुत वल्नरेबल होती है, क्योंकि ना तो आप उस शिप को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई एयरक्राफ्ट लॉन्च कर सकते हो क्योंकि पूरा आपका जो डेक है वो भरा हुआ है, और ना ही अपने जो सारे बॉम्ब्स टॉर्पीडोज जो बाहर डेक पे रखे हैं, अगर किसी बॉम्ब ऊपर से किसी एनिमी प्लेन ने आके बॉम्ब वहां ड्रॉप किया तो सारे जो बॉम्ब्स रखे हैं आपके वो एक साथ एक्सप्लोड होंगे और पूरी शिप को नीचे ले जाएंगे। ये बहुत रिस्की काम था, बट नागुमो के पास कोई और रास्ता नहीं था उस टाइम, और उन्होंने डिसीजन लिया कि वो वेट करेंगे फर्स्ट वेव को वापस आने का, उनको लैंड करने का, और फिर नए प्लेन्स लॉन्च करेंगे ये अमेरिकन शिप्स के ऊपर हमला करने के लिए। इसी सब के दौरान फिर अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो थे उन्होंने एक और वेव लॉन्च की इन चारों एयरक्राफ्ट कैरियर को डुबाने के लिए, और इस बार इस वेव ने अपना काम कर दिखाया। जो चार एयरक्राफ्ट कैरियर थे जापानीज लोगों के, उनमें से तीन, अकागी, कागा और सोर्यू, ये तीनों एयरक्राफ्ट कैरियर डूब गए। अब जापानीज लोगों के पास सिर्फ एक कैरियर बचा, हिरयू। इस कैरियर से इनके कमांडर ने एक अटैक लॉन्च किया यूएसएस यॉर्कटाउन के ऊपर। हिरयू ने जो अटैक लॉन्च किया था यूएसएस यॉर्कटाउन के ऊपर, वो सक्सेसफुल हुआ, यॉर्कटाउन बुरी तरह डैमेज हो गई। बट उसी समय एक दूसरी अमेरिकन शिप्स यूएसएस हमन उसके पास आ गई यॉर्कटाउन को कवर करने के लिए। बट एक जापानीज सबमरीन ने यूएसएस हमन और यूएसएस यॉर्कटाउन को टॉर्पीडो कर दिया। यूएसएस हमन जो प्रोटेक्ट करने आई थी वो तो मिनटों में डूब गई, बट जो यॉर्कटाउन थी वो धीरे धीरे कैप्साइज होके अगले दिन वो शिप भी डूब गई। तो इस तरह यूएसएस यॉर्कटाउन अब अमेरिकन ने गवा दी। बट दूसरी तरफ जब उन्होंने देखा कि हिरयू अभी तक लाइव है, जिंदा है, ये कैरियर अभी भी काम कर रहा है, तो अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर ने अपने सारा जो उनके पास अवेलेबल प्लेन्स थे उनको वापस उन्होंने लॉन्च किया हिरयू को डुबाने के लिए, और ये प्लेन्स एक साथ नीचे आए हिरयू के ऊपर, हिरयू को बॉम्ब किया और इतनी भयंकर आग लगी हिरयू के ऊपर कि फिर फाइनली उस शिप को भी डूबना पड़ा।
इस प्रकार battle of midway में जो चार एयरक्राफ्ट कैरियर लेके आए थे जापानीज लोग, वो चारों एयरक्राफ्ट कैरियर उन्होंने गवा दिए। दूसरी तरफ अमेरिकन लेके आए थे तीन aircraft carrier, USS Yorktown, USS Hornet और यूएसएस एंटरप्राइज। यॉर्कटाउन डूब गया बट एंटरप्राइज और हॉर्नेट अभी भी बरकरार था पानी के ऊपर। battle of midway एक डिसाइसिव जीत थी अमेरिकन के लिए और ये एक उतनी ही बुरी हार थी Japan के लिए। जापानीज लीडर और उनके नेवल कमांडर इसोरोकू यामामोतो समझ गए कि अब वो किसी भी हालत में Pacific के रीजन में अमेरिकन्स को चैलेंज नहीं कर पाएंगे और अब उनके पास जो साउथ Pacific के जो उनके जो एरियाज को उन्होंने कैप्चर किया है, जो उन्होंने एलाइड टेरिटरी पे खुद कब्जा कर लिया है, उनको उनको सिर्फ डिफेंड करना होगा, क्योंकि अब वो Pacific में कोई अटैक लॉन्च नहीं कर सकते America के ऊपर। क्योंकि जापानीज लोगों ने सिर्फ शिप्स ही नहीं गंवाई बट 300 से ज्यादा प्लेन्स गंवाए और उसमें 200 से ज्यादा सबसे एक्सपीरियंस पायलट्स जो थे उनके, वो भी जापानीज लोगों ने गंवा दिए। और पायलट्स का नुकसान होना बहुत बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि प्लेन तो अपने बना लोगे बट एक्सपीरियंस पायलट्स आपको बार बार नहीं मिलते। battle of midway, जैसे मैंने पहले ही कहा, World War II का Pacific कैंपेन का सबसे इंपॉर्टेंट नेवल एंगेजमेंट था और जितनी भी आज तक नेवल बैटल्स हुई हैं दुनिया में, सारी पूरी history में, उन सारी लड़ाइयों में Midway की एक अलग ही जगह है, क्योंकि अमेरिकन्स को ऑलरेडी जापानीज प्लान्स पता चल गए थे और उन्होंने सारा जो अपना काउंटर अटैक है वो पहले से ही रेडी करके रखा था। अगर आपको नेवल बैटल्स और Navy में जनरल इंटरेस्ट है तो battle of midway के बारे में आपको जरूर जरूर पढ़ना चाहिए। मैं एक बुक आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, इस बुक का नाम है the shattered sword, the untold story of the battle of Midway. कमाल की बुक है ये और इसमें दोनों पर्सपेक्टिव दिखाए गए हैं, अमेरिकन पर्सपेक्टिव और जापानीज पर्सपेक्टिव, और बहुत सारी चीजें ऐसी दिखाई गई हैं जो हमको एक्चुअली पता नहीं। मैंने भी इस बुक को पढ़ा है और इसमें इतना डिटेल दिया है इस बैटल के बारे में कि अगर आप एक Navy के एंथुसियास्ट हैं तो आपको ये बुक हंड्रेड परसेंट पसंद आएगी। लिंक मैं इस के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और हाँ, अगर आपको इस पूरे टॉपिक के ऊपर एक पिक्चर देखनी है तो एक पिक्चर आई थी 2019 में, उस पिक्चर का नाम था Midway. अगर आपको बैटल देखना है और ये सब कुछ देखना है कि कैसे नोगुमो ने लास्ट में जो वो फंस गए थे, उनके सामने दो चॉइसेस थी कि अपने प्लेन्स को लॉन्च करें शिप्स के अगेंस्ट, कि अपने प्लेन्स को लॉन्च करें Midway आइलैंड्स के अगेंस्ट, और फिर उन्होंने अपनी फर्स्ट वेव को लैंड करने का वेट किया। ये सारा जो चीजें हैं आपको पिक्चर देखोगे तो अच्छे से समझ में आएगा और कैसे कैसे अटैक हो रहे थे। और एक्चुअली अमेरिकन शुरू शुरू में फेल हो रहे थे Midway में भी, क्योंकि उनके प्लेन्स उतने अच्छे नहीं थे और जापानीज के जो मित्सुबिशी जीरोस थे वो बहुत ताकतवर थे और इसीलिए अमेरिकन लोग वहां पे भी शुरू में तो हार ही रहे थे। तो ये सब कुछ अगर आपको देखना है तो वो इस पिक्चर में बहुत अच्छे से दिखाया गया। सीरीज का जो अगला एपिसोड है उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।